अमेरिका के राश्ट्रपती चुनाव पर दुनिया भर की नजरे बनी हुई थी इस चुनाव में अजेय भढ़त हासिल कर चुके जो बाइडन अमेरिका के 46 वे राश्ट्रपती बनेंगे जो बाइडन का शपत ग्रहण समारो 20 जन्वरी 2021 को होना तय है इस शपत ग्रहण समारो में भारत के पूर प्रदानमंतरी डॉक्टर मनमोहन सिंग को बुलाए जाने का दावा सोशल मीडिया पर काफी वाइरल है इस दावे के साथ पूरु प्रदानमंतरी डॉक्टर मनमोहन सिंग, जो बाइडन और हिलरी क्लिंटन की कुछ तस्वीरे भी शेयर की जा रही है एक प्रिटर हैंडल है जो कि देखने से इंडिया टुडे से जुड़े सीनियर पत्रकार राहूल कमल का पैरोडी अकाउंट जान पड़ता है इसने भी ऐसा ही दावा किया इसके लावा, Alt News ने पाया कि सोशल मीडिया पर बहुत बड़ी मात्रा में लोग ऐसी बाते लिख रहे हैं, शेयर कर रहे हैं जिसके अनुसार मनमोहन सिंग को जो बाइडन के शपत ग्रहन समारों में शामिल होने के लिए निमंतरन भेजा गया है Alt News अपने तरशकों को बताना चाहता है कि ये दावे पूरी तरह से घलत हैं अमेरिकी राश्चुपती के शपत ग्रहन समारों में भारत की किसी शक्सियत को नियोता मिले और इस बात की खबर मीडिया पब्लिश न करे ये हजम नहीं होता क्योंकि ढूणने पर हमें कोई भी ऐसी रिपोर्ट नहीं मिली जिसमें ऐसी किसी भी बात का जिक्र हुआ हो हाँ जो बाइडन के शपत ग्रहन समारों के बारे में सर्च करते हुए हमें The New York Times का 9 November 2020 का एक आर्टिकल मिला इस आर्टिकल के मुताबिक अमरीकी अधिकारी और कुछ जाने माने लोग ही इस समारों में हिस्सा लेंगे इसके अलावा ठोस जानकारी पाने के लिए Alt News ने मनमोहन सिंग की बेटी दमन सिंग से बात की उन्होंने कहा डॉक्टर सिंग को इस मामले की कोई जानकारी नहीं है यहां आपको बता दें कि साल 2009 में बराक उभागा के शपत प्रेंट्स अमारों में भी किसी विदेशी नेता को इन्वाइट नहीं किया गया था इस वाइरल दावे के साथ डॉक्टर मनमोहन सिंग, जो बाइटन और हिलरी क्लिंटन की जो तस्वीरे शेर हो रही हैं वो दरसल 24 नवंबर 2009 की हैं उस रोज ततकालीन सेक्रेटरी हिलरी क्लिंटन और ततकालीन वाइस प्रेज़ेंट जो बाइटन ने भारत के ततकालीन प्रधानमंतरी डॉक्टर मनमोहन सिंग के लिए एक लंच कारिक्रम का आयोजन किया था कुल मिलाकर सोशल मीडिया पर भारत के पूरुप्रदान मंतरी डॉक्टर मन्मोहन सिंग को अमेरिका के 46 वे राष्टुपती जो बाइडन के शपत ग्रेंट समारों में बुलाई जाने का दावा असल में मनगडन्त है वीडियो बनाई जाने तक मीडिया में ऐसी कोई भी खबर नहीं थी